आश्विन मास क्रिष्ण प्रक्ष मंगलवार अश्टमी तिथी पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा 18 नक्षत्र में रात्री 11 बच कर 45 मिनट तक चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी राहू है आज के जन्मे जातक मजबूत शरीर वाले, भाईयों के प्रिय, स्वाभिमानी, प्रकर मस्तिस्क वाले, सबसे प्रेम व्यवहार करने वाले, पूरवानुमान लगाने में सफल, मगर अध्यान काल में बाधाओं के कारण संगर्स करने वाले, नसीली वस्तूओं का व्यापार करने वाले यात्रा, प्रिय, मानसिक्ता के और उच्चा भिलासी भी होते हैं। यदि सहयोगी लगन रहा राहू और बुद्ध की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे। चंद्रमा आज पूरे दिन मिथुन रासी में ही चलते रहेंगे जिसके राशिस्वामी प्रवरित्ती बनी रहेगी, सकारात्मक प्रेरणा और विभागी सहयोग बना रहेगा। मगर भ्रम की इस्तिती भी बनी रहेगी। इसलिए महातुपुर्णिर्ण सोच समझ कर लेना चाहिए। सरकारी काम काज में सहयोग मिलेगा, रचनात्मक क्रिया सीलता बनी रहेगी हर काम करने में उत्साह की इस्थिती बनी रहेगी बौधिक छमता में बृध्धी होगी और तर्क शक्ती का इस्तेमाल लावदायक रहेगा सरकारी योजनाय सुचारू ठंक से चलती रहेगी मगर मा के स्वास्त की चिंता, सामान गायब होना या चोरी होने का अंदेशा और भ्रमात्मक किस्थिती का सामना भी करना पड़ सकता है हलाकि यार्थिक वक्ष मजबूत रहेगा, साज्यदारी लावदायक रहेगी सिक्षा प्रतियोगिता के लिए समय अनकूल है, वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी अभिष्ट मित्रों से मुलाकात होगी और विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक से दोगा ब्रिष रासी के जातकों के लिए चंद्रमा दूसरे घर में मिथुन रासी में चल रहे हैं वाणी में सुधार होगा, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, बौधिक छमता में विद्धी होगी मगर मानसी का और श्तिरता संभावित है, प्रयासों में कमी और निर्णे लेने की छमता भी प्रभावित रहेगी फिर भी अपनी बौधिक छमता का इस्तिमाल ब्यावजाईक उन्नती के लिए करें रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे और आर्थिक लेन देन में सावधानी बरते हैं पिता वा उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, रुके हुए काम संपन्न होंगे, सिख्छा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है और पारिवारिक गायत की पूर्थी होगी और स्वास संबंधी जटिलताओं पर सावधानी अपेक्षित है मिथुल डास के जातक स्वस्त वा उर्जावान महसूस करेंगे, रचनात्मक प्रयासीलता बनी रहेगी नितित करने की छमता विक्सित होगी, कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्वहन करना पड़ सकता है सरकारी कामकाज पूरे होंगे और सासन स्वताव अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा चंद्रमा आज आपकी रासी पर ही चल रहे हैं, ब्रहमात्मक दौर भी जारी रहेगा हाला कि यार्थिक पक्ष अनकूल रहेगा, सिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी संतान पक्ष से राहत भरी खवर मिल सकती है पारिवारिक सुक सोहर्ण में बिद्धी होगी, स्वास संबंधी आवसक सावधानी रखनी चाहिए मांगलिक कारेक्रमों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा करक रास के जात्कों के लिए चंद्रमा आज बारहमे घर में मिथुन रासी में चल रहे हैं सामाजिक वब्यावसाइक पक्ष मजबूत रहेगा, आपकी अतिरिक्त जिम्मेदारी, सक्रियता और उर्जास तर हर काम में सफलता दिलाएंगे मगर संतान संबंधी मामलों में अनावसक चिंता बनी रहेगी सिक्षा प्रतियोगता के लिए सार्थक प्रयास जारी रखें, अच्छे कामों में खत संभव है भूमी वाहन या प्रापर्टी इत्यादी के लिए अनुकूलता बनी रहेगी न्यायाला या वादविवाल संबंधी मामले आज के लिए अनुकूल रहेंगे चोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती बनी होई है नीजी संबंधों में तनाव संभावित है और परिवार जनों के स्वास पर घ्यान देना चाहिए मांगलिक कारेकरम के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सिंग रास के जात्कों के लिए चंद्रमा एकादस भाव में चल रहे हैं प्रभावसाली ब्यक्तित और सकारात्मा प्रेरणा बनी रहेगे ब्यावसाईक साजयदारी में लाव संभव है आर्थिक मामलों में सावधानी अपेक्षित है आयके संसाधनों में व्रिद्धी होगी भविश की योजनाव में निवेश के लिए समय अनफूल है संतान संबंधी चिंताओं में कमी आएगी वैवाईक प्रयास फलिभूत होंगे पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी मगर मानसिक उल्जने और भ्रम के इस्तिती संभावित है कुछ मामलों में अनावर्शक, रुगावट वार्चने भी पैदा हो सकती है विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मांगलिक कारेकरम के लिए आज का दिन अन्फूल रहेगा कन्या राश के राश स्वामी बुद्ध सूरे के साथ राशी पर ही बैठ है और चंद्रमा आपके दसाम भाव में राहु के नक्षत्र में चल रहे है व्यावसाई कुन्नती का दोर जारी रहेगा मित्रों व सहयोगियों और राजनितिक गत्तियों से दिशा निर्देश और सकारात्मक प्रणा मिलती रहेगी साजेदारी लावदायक रहेगी आर्थिक सहयोग मिलता रहेगा और विवाद को निप्टाने की कोशिश सफल रहेगी पारिवारिक सुख सौहाद में बिद्धी होगी और अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी तुला राश के जात्कों के लिए चंद्रमा भागिभाव में राहु के नक्षत्र में चल रहा है अचानक बाधा संभाव है मगरधान लाव के इस्तिती अच्छी रहेगी और कारी चेत्र में उत्साह बना रहेगा कुछ रुके हुए काम संपन्द भी होंगे मगर राहु के दस्मे घर में होने से कारी उजनाव में अचानक बाधा या रुकावट का संकेत भी मिलता है साजे तारी के प्रस्ताव लावदायक सिध्ध होंगे और राजनीतिक व्यक्ति से भेट संभाव है सिक्षा प्रतियोगिता के छेत में सफलता संभावित है विवादित मामलों को निप्टाने में मित्रों का सहयोग मिलेगा धार्मिक भावना बलवती रहेगी वैवाईक प्रयास फलिभूत होंगे मगर मन अंतरदंद और आसनकाउं से भरा रहेगा स्वास संभन्धी आवसक सावधानी बनाए रखें और मांगली कारेकरम के लिए आज कादिन अन्पूल रहेगा ब्रिश्यक राशी वाले जात्कों के लिए पराकरम भाव में मंगल उच्च के होकर केतु के साथ बैठ है और चंद्रमा आठने घर में राहू के नक्षतर में चल रहे है सकारात्मक कारी गुर्जा का सहयोग बना रहेगा मगर महत्पूर निरने सोच समझ कर लेना चाहिए हाला कि कारेच्छत में अभिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा ब्यावसाई की गोजनाओं के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लागदायक रहेगा हाला कि कुछ मामलों में रुकावट का संकेत भी मिलता है संतान संबंधी मामलों में खर्ष संभावित है नए रिष्टे का प्रस्ताव मिल सकता है नकारात्मक विचारों वाले लोगों से दूरी बना कर रखें और छोटे याद्रा या प्रवास संभावित है साथ ही रुआहन चलाने में सावधानी बड़ते धनु राशिक ए राशिस्वामी प्रिहस्पति अपने नक्षत्र में एकादस भाव में बैठ है और चंद्रमा सात्मे घर में चल रहे है आज हर मामले में अनकूल महसूस करेंगे आपकी कारे उर्जा बढ़ी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू ढंग से चलता रहेगा साजेदारी में सावधानी अपेक्षित है नई कार्योजिनाव के प्रती समय अनकूल है सूर्य बुद्ध की योती कारे छेतर के लिए लावदायक रहेगी सिक्षा प्रत्योगिता के छेतर में समय अनकूल है संतान पक्ष सुखा समाचार मिल सकता है निजी संबन प्रगाड होंगे और वयवाहिक प्रस्ताव अनकूल रहेंगे मकर राशे के राशिस्वामी सनी बारहवे घर में बैठ है और चंद्रमाच छठवे घर में चल रहे है ब्यक्तित में निखार आएगा नित्रित करने की छमता and बौधिक उर्जास्तर में बिद्रियोगी जिसे ब्यावसाई कुन्नती में सहयोग और आठिक लाफ मिलता रहेगा मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियातम विश्वास में बिद्रियोगी सासन सत्ता का सहयोग और आंतरिक विरणाब बनी रहेगी मगर सूरी बुद्ध की यूती नवे भाव में होने की वजह से रुके हुए काम संबन होंगे विभागी सहयोग बना रहेगा, सिख्छा प्रत्योगिता में सहयोग मिलेगा और स्वास संबन्धी आवसक सावधानी बनाई रखें मांगली कामों के लिए उचित समय का इंतिजार करें कुंप राशे के राशिस्वामी सनी एकादस भाव में बैठ हैं और चंद्रमा पांच में घर में चल रहे हैं स्वास संबन्धी उतार चड़ाओ और आदमिश्वास में भ्रमात्म किस्थिप्री संभावित है मगर व्यावसाइक पक्ष मजबूत रहेगा और भागेवस कुछ काम संपन्ध होंगे सासन सताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नई कार्योजनाव के प्रतियापका प्रयास सफल हो सकता है विरोधियों से सावधानिय पेक्षित है संतान संबन्धी सुप समाचार मिल सकता है सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें आवसक संसाधनों में बृद्धी के साथ साथ खर्च भी संभव है परिवार में हर्स और तोसनता का माहौल बना रहेगा और वह वाहिक मामले फलिभूत होंगे मीन राशे के राश स्वामी ब्रिहस्पती आठने घर में सुक्र के साथ बैठ हैं और चंद्रमा चोथे घर में चल रहे हैं नकारात्मा के बिचारों वाले लग्शिओं से परहेज करें परिस्तियों को ध्यान में रखते हुए सार्थक प्रियास चारी रखें सामान गायब होने या चोरी होने का अंदेशा बनता है चंद्रमा राहू के करीब होते जा रहे हैं और आज राहू के नक्षत्र में हैं कुछ समय के लिए धैरे और आदमिश्वास में उतार चड़ाव संभावित हैं मगर काम होते रहेंगे और आर्थिक लाव मिलता रहेगा महत्पूर निर्णे सोच समझ कर लेना चाहिए विद्याथियों को मानसिक दवाव महसूस होगा मेहनत करनी पड़ेगी स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें और वायवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाह शिवाए